नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम जो विषय लेकर आए हैं काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप सभी लोगों ने आग्रह किया था कि gas geyser की सर्विस से संबंधित एक वीडियो बनाइए जो संपूर्ण हो, जिसमें हमें यह पता चले कि हमें gas geyser की सर्विस कितनी बार करवानी चाहिए और किस टाइम करवाना चाहिए और किस प्रकार से करवाना चाहिए। क्योंकि दोस्तों gas geyser का जो सर्विस का मेथड है वो कई प्रकार का होता है। जैसा अभी आप देख पा रहे हैं ये इसकी ड्राई सर्विस है। ये सर्विस आपको समय समय पर करवा लेनी चाहिए। सर्दियों में तो विशेषकर आपको दो बार इस सर्विस को करवा लेना चाहिए। दोस्तों इसमें क्या होता है कि अगर आपके टैंक में कार्बन जमना शुरू हो चुका है तो अगर आप ये ड्राई सर्विस टाइम पर करवाएंगे तो वो कार्बन ज़्यादा इकट्ठा नहीं होगा। वो कैसे, वो मैं आपको वीडियो के आगे मध्य में बताऊंगा। और इस सर्विस से क्या होता है दोस्तों, आपके बर्नरों में जो एक्स्ट्रा धूल मिट्टी या फिर वाष्प इकट्ठा हो जाता है वो निकल जाता है। इससे आपका gas geyser पर ओवर प्रेशर नहीं पड़ेगा, ओवरलोड नहीं पड़ेगा और आपका gas geyser स्मूथली चलता रहेगा, जिससे आपके गैस की बचत भी होगी। इसलिए इस सर्विस को उचित टेक्नीशियन के द्वारा समय समय पर करवा लेना चाहिए। इसे हम ड्राई सर्विस कहेंगे। इस सर्विस में ज़्यादा कुछ नहीं होता है, टेक्नीशियन आएगा एयर ब्लोअर के साथ आपके gas geyser में संपूर्णतः प्रेशर से हवा देकर उसमें जो भी धूल गंदगी इकट्ठा हो गई है या फिर जो भी वायरिंग का कोई कॉन्टैक्ट पॉइंट लूज है, जैकों में धूल मिट्टी है, उसे निकाल देगा और इससे आपका gas geyser बिल्कुल बेहिचक चलता रहेगा। उसके बाद आपको अपना जो बैटरी बॉक्स है उसको समय समय पर जांच लेना चाहिए, उसमें कहीं आपकी बैटरी लीक तो नहीं हो गई है। मैं आपको हर बार बताता हूं कि आपको लीक प्रूफ बैटरी ही डालनी चाहिए। जो भी आप सामने देख रहे हैं दोस्तों, ये लीक प्रूफ बैटरी ही है, लेकिन कई बार हमारी लापरवाही से ये लीक हो जाती हैं, उसकी भी वजह मैं आपको बताऊंगा। और उसके बाद जब भी आप अपने gas geyser के लिए बैटरी नहीं लेकर आएँ तो बैटरी का चयन करते समय आपको दो बातों का ध्यान हमेशा रखना होगा। पहली बात तो कि वो बैटरी लीक प्रूफ होनी चाहिए, अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। उसके बाद आपकी जो बैटरी है उनकी जो डेट होती है, ऊपर जो निर्माता डेट डालता है कि कब वो बनी है, वो लेटेस्ट होनी चाहिए, यानी कि हो सके तो आपको उसी मंथ के डेट वाली बैटरी ही लेनी चाहिए। इससे आपके gas geyser का जो मैकेनिज्म है वो स्मूथली चलता रहेगा। इससे आपकी रिले जल्दी ख़राब नहीं होगी और आपका जो सेंसर है वो भी जल्दी ख़राब नहीं होगा और आपके लाइटर भी बिल्कुल काफ़ी देर तक काम करेंगे और जल्दी काम करेंगे। इसलिए बैटरी में सेल का चयन करते हुए आपको लीक प्रूफ बैटरी और सही डेट की बैटरी का इस्तेमाल करना है, ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है और उनको सही तरीके से डालना है। नेगेटिव नेगेटिव वाली जगह डालना है और पॉजिटिव पॉजिटिव वाली जगह डालना है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको उसके बाद कौन सी सर्विस करवाना चाहिए और वो सर्विस क्यों ज़रूरी है।
उसके बाद दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपके gas geyser से कभी भी ऐसी पीली फ्लेम नहीं आनी चाहिए। अगर ऐसी पीली फ्लेम आती है तो वो ख़तरनाक है आपके गीज़र के लिए भी और आपके स्वास्थ्य के लिए भी, क्योंकि इसमें ज़्यादा कार्बन प्रोड्यूस होता है जो हमारे टैंक इसमें जम जाता है और इससे हमारा जो सांस लेने वाली प्रक्रिया है उसमें भी बाधा पहुँचती है और हम ऑक्सीजन की जगह ज़्यादातर कार्बन मोनोऑक्साइड गैस का अपने शरीर में इस्तेमाल करते हैं, जो हमारे स्वास्थ्य पर काफ़ी बुरा असर डालती है। आप देख सकते हैं कि इस कार्बन की भयानकता कितनी है। इसे हर चैम्बर को आपको पानी के द्वारा टाइम टाइम पर साफ़ करवा लेना चाहिए, लेकिन आप ड्राई सर्विस करवाते रहेंगे तो आपको ये समस्या नहीं आएगी। ये समस्या तब आएगी जब आपका ये बर्नर फाल्टी हो जाएगा, इसमें धूल मिट्टी ज़्यादा इकट्ठी हो जाएगी। इसको भी टाइम टाइम पर आपको सर्विस करवाना है। इसका भी एक तरीका है जो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊँगा। ये सभी जो सर्विसें हैं आप उचित टेक्नीशियन के द्वारा कराएँ ताकि आपका गीज़र भी सही चलता रहे और इस सर्विस करवाने के बाद आपकी जो फ्लेम है वो इस तरह की हो जाएगी जैसा अभी आप देख रहे हैं। जो ओरिजिनल फ्लेम होती है किसी भी gas geyser की वो ये होती है और ऐसी फ्लेम आपको देखते रहना चाहिए। जो साइड में जो जालियां होती हैं उनसे आपको अपने बर्नर की फ्लेम को चेक करते रहना चाहिए। और इस अवस्था में आपको जो ये स्टील वाले तीन बर्नर होते हैं इसे निकाल कर उचित टेक्नीशियंस के द्वारा अपने इन जेटों को साफ़ करवा लेना चाहिए, जिनसे हमारी गैस का प्रवाह निर्बाध चलता रहे। अगर इनके अंदर अशुद्धियाँ आ जाएंगी तो इसमें से गैस का फ्लो पूरी मात्रा में नहीं जा पाएगा, क्योंकि एक उचित प्रेशर का ही फ्लो अगर जाएगा तभी फ्लेम आपकी अच्छी बनेगी। इसलिए इसे स्टोव पिन से या फिर किसी पतली स्टैंडर्ड वायर से इन जेटों को साफ़ करवा लेना चाहिए, नहीं तो इनको बदलवाना चाहिए। और जो ये तीन बर्नर होते हैं स्टील के, इन्हें भी आपको अंदरूनी साफ़ करवा लेना चाहिए, क्योंकि जब गैस का प्रेशर इनके अंदर जाता है, अगर इसमें धूल मिट्टी या कुछ तेल के अंश जमा है तो वो आपकी गैस को आगे नहीं जाने देंगे। इसलिए आप किसी भी फ्यूल से, डीजल हो, पेट्रोल हो या फिर केरोसिन ऑयल हो, इसमें डालकर अच्छी तरह से इसमें किसी छोटे ब्रश की सहायता से या फिर जो तरीका मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ उसकी सहायता से इन्हें साफ़ करवा लेना चाहिए। फिर इसे अपने घरेलू रसोई वाली जो गैस होती है उस स्टोव पर रखकर इसे थोड़ी देर आग पर रख देना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आप इसे फिट कर दीजिए और जहाँ पर आप gas geyser लगाएंगे वहीं पर बिना कवर लगाए गैस को जब आप चलाएंगे, यानी गीज़र को आप जब चलाएंगे तो इसमें जो फ्यूल बचा हुआ है वो अपने आप जल जाएगा। उसके बाद आपका जो बर्नर का फ्लेम है वो बिल्कुल नीले रंग का हो जाएगा। इसलिए यह सर्विस भी आपको उचित टाइम पर करवा लेनी चाहिए और मेरा तो कहना है कि आपको साल में एक बार ये सर्विसिंग करवा ही लेनी चाहिए, जिससे आपका gas geyser का जो लाइफ है वो काफ़ी बढ़ जाता है। क्योंकि जब भी आप आज अगर नया gas geyser लेने का सोच रहे हैं तो वो आपको काफ़ी कम क्वालिटी का मिलेगा और जो पहले वाले gas geyser हैं वो उचित क्वालिटी के हैं। इसलिए ऐसी नीली फ्लेम आपके gas geyser से सदा आनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों अगर आपका पानी कम गर्म आ रहा है या पानी की जो मात्रा है वो कम हो गई है, जैसा भी आप देख रहे हैं, और आपने वो सभी कार्य करवा लिए हैं जिससे कि पानी का प्रेशर बढ़ जाना चाहिए। इस विषय पर काफ़ी वीडियो आपको मेरी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो उसके बाद आपको इस टैंक की सर्विस करनी होती है, जो अभी आप चैम्बर देख रहे हैं जिसके ऊपर कॉपर की पाइपें चारों तरफ लिपटी हुई हैं, जिसमें हमारा ठंडा पानी जाता है एक साइड से और एक साइड से गर्म पानी आता है। तो आपको ये साफ़ करवाने के लिए ये मेथड अपनाना पड़ेगा। ये भी हमारी वेट सर्विस है। इसमें हम एक बाल्टी में पानी लेंगे, उसमें कूलर वाला पंप डालेंगे, उस पाइपों को कनेक्टेड करेंगे अच्छी तरह से और फिर कम मात्रा वाला तेजाब लेकर इसमें हम चौथा हिस्सा डाल देंगे। यह कार्य आपको नहीं करना है। अगर आप परिपक्व हैं, उचित तरह से आप इसमें ट्रेंड है, तो अपनी आंखों पर चश्मा लगाएं और दूर से ही ये सभी कार्य करें। नहीं तो एक अच्छे टेक्नीशियन के द्वारा आप अपने गीज़र की सर्विस इस तरह से करवा सकते हैं। ये मैं आपको हर बार कहता हूँ, क्योंकि दोस्तों जो gas geyser होता है उसमें गैस का इस्तेमाल होता है और ये जो सर्विसिंग वाला प्रोसीजर होता है इसमें भी काफ़ी आपको ट्रेंड होना पड़ता है, तभी आप ये कर पाएंगे। इसलिए एक टेक्नीशियन के द्वारा ही अगर आप ये करवाएं तो बेटर रहेगा, क्योंकि दोस्तों स्वास्थ्य सबसे पहले है और उसके बाद सभी चीज़ें आती हैं। इस विधि में अगर आपकी पानी वाली नोब जाम है तो आप इस तरीके से वो नोब भी खोल सकते हैं। अगर आप इस तरीके से वो नोब खोलेंगे तो दोस्तों ये कभी लीक नहीं करेगी, क्योंकि अक्सर ऐसी समस्या आती है कि अगर हम ये जो नोब है प्रेशर से खोलते हैं तो इसकी जो सील होती है पीवीसी रबड़ वाली वो कट जाती है और यहाँ से पानी आना शुरू हो जाता है। लेकिन अगर आप कभी भी चैम्बर की सर्विस इस प्रकार से कर रहे हैं जैसा मैं आपको बता रहा हूँ, और आप ये नोब ऐसे ऐसे हिलाकर इसको स्मूथली खोलेंगे तो ये लीक नहीं करेगी, ऐसा मैंने कई बार आजमा कर देखा हुआ है। तो आपको इस मेथड के द्वारा अपने इस टैंक की सफाई टाइम टाइम पर करवा लेनी चाहिए। लगभग हर सीजन नहीं तो दूसरे सीजन में यह सर्विस आपको अवश्य ही करवानी चाहिए। और ख़ासकर जहाँ पर पानी की जो क्वालिटी है वो काफ़ी ख़राब है, यानी कि वहाँ पर फ्लोराइड ज़्यादा मात्रा में, तो आपको हर साल में ये सर्विस करवा लेनी चाहिए। इसका जो तरीका है वो मैंने आपको बता दिया और इस विषय पर काफ़ी वीडियो आपको मेरे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये सभी सर्विसें आपको वक्त वक्त पर करवानी चाहिए, जिससे कि आपका gas geyser और आपका स्वास्थ्य दोनों अच्छे रहें। कभी भी gas geyser को बाथरूम में मत लगाएं। वीडियो को आगे अवश्य करें ताकि किसी की जान बच जाए। धन्यवाद।